आज हम फिर आपके सामने आके खड़े हैं। राज अलग हुए हमारा आज चौबीस पच्चीस पच्चीस साल होने जा रहा है। हमारा आज का भी कई ऐसा गांव है जहां के लोग ब्लॉक ऑफिस नहीं देखा, बीडीओ कौन है, सीओ कौन है नहीं जानता है, डीसी और एसपी का तो दूर का बात है। कभी कोई पदाधिकारी गांव नहीं जाता था। हमारा गांव का हालत क्या है किसी को कुछ पता नहीं चलता था। और हमने शुरू में ही कहा था कि हमारी सरकार रांची से चलने वाली सरकार नहीं है, हमारी सरकार गांव से चलने वाली सरकार है। और इसीलिए पंचायत पंचायत, गांव गांव, टोला टोला में हम लोगों ने पंडाल लगा लगा करके आप सभी ग्रामीणों की समस्याओं को जानने का काम किया था। एक बार नहीं, अनेकों बार पदाधिकारी लोग को गांव में भेजकर आपके लिए आपकी समस्या को ठीक करने के लिए हमने भेजा था। कोई लैपटॉप लेके जा रहा है, कोई कंप्यूटर लेके जा रहा है, कोई बैलगाड़ी में जा रहा है, जहां रास्ता नहीं है वहां ट्रैक्टर में जा रहा है, मोटरसाइकिल में जा रहा है, गाड़ी में जा रहा है, साइकिल में जा रहा है, लेकिन जाता जरूर था। और आज गांव से उठी हुई आवाज, गांव की समस्या को ध्यान में रखकर हमने कार्य योजना प्रारंभ किया बनाना, और उसी का पहला पड़ाव था इस राज्य में सबसे पहले हमारे अपने माँ बाप, बूढ़े बुजुर्गों को मान सम्मान देना, और इसके लिए हमने सर्वजन पेंशन पहले स्तर पर शुरू किया था। ये कानून बनाया। पहले होता क्या था, गांव में एक दो बूढ़ा बुजुर्ग लोग को पेंशन मिलता था और ढेर सारा बूढ़ा बुजुर्ग लोग दलाल के चक्कर में पड़ा रहता था, बाबू मेरा पेंशन का कार्ड बना दो। सालों साल दलाल के चक्कर में काट काट करके हजार, दो हजार, पांच हजार ठग लेता था उन लोगों से, लेकिन मर जाने के बाद भी उन लोग का पेंशन का कार्ड नहीं बनता था। गरीबी का आलम इतना भयावह था इस राज्य में, तो हमने निर्णय ले लिया कि अब कोई इस राज्य में बुजुर्ग बिना पेंशन का नहीं रहेगा। इस राज्य में जितना साठ साल का बुजुर्ग होगा सबको हम पेंशन देंगे, चाहे एक लाख हो या दस लाख हो या बीस लाख हो।